Good morning to all of you. आज हम डिस्कस करने वाले हैं BRICS बैंक को। आज हम New Development Bank, जिसे BRICS बैंक भी कहा जाता है, इसके बारे में जानेंगे। पहले हम BRICS कंट्रीज की लोकेशन को मैप में देखेंगे। देखिए, यहाँ पे आपको साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में ब्राजील दिखाई दे रहा है, यहाँ पे अफ्रीका कॉन्टिनेंट में साउथ अफ्रीका दिखाई दे रहा है, और ये एशिया कॉन्टिनेंट में रशिया, चाइना और इंडिया। क्योंकि बहुत बार इस बात को हम डिस्कस कर चुके हैं कि रशिया इसकी राजधानी की स्थिति के नाते, मॉस्को की स्थिति के नाते पॉलिटिकली ये आता है यूरोप में, अदरवाइज ज्योग्राफिकली देखें हम भौगोलिक स्थिति के अनुसार तो ये एशिया महाद्वीप का एक कंट्री है, एक देश है। अब हम जानते हैं new development bank, BRICS bank के बारे में। जब हमने आईएमएफ को डिस्कस किया था उस समय हमने ये देखा था कि आखिर क्यों जो नई उभरती हुई अर्थव्यवस्था वाले देश हैं, एमर्जिंग इकोनॉमिक कंट्री हैं, वो नए संधि संगठन समझौतों की तरफ बढ़ रहे हैं, क्यों नए संस्थान नए संगठनों की तरफ वो बढ़ रहे हैं। इस बात को हमने आईएमएफ को, वर्ल्ड बैंक को डिस्कस करते समय जाना कि अब इन संस्थानों में जो इतने पुराने हो चुके हैं कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद बनाए गए थे, इनमें रिफॉर्म्स की, इनको फिर से रिकंस्ट्रक्ट करने की आवश्यकता है। तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अब हम New Development Bank के बारे में जानें। इसके अलावा आज हम Asian Development Bank के बारे में जानेंगे। इसके अलावा हम Asian infrastructure investment bank AIIB के बारे में भी आज हम जानेंगे कि किस तरह से नई उभरती हुई अर्थव्यवस्था, नई तो क्या उभरती अर्थव्यवस्था वाले जो देश हैं वो क्यों इन संगठनों की तरफ बढ़ रहे हैं। देखिए, सबसे पहले कि किस तरह से एग्जिस्टेंस में आया था New Development Bank, ये काम क्या करता है, किस तरह से स्थापना की गई थी, कौन से सदस्य देश हैं और अपने ऑब्जेक्टिव के अकॉर्डिंग ये फंक्शंस किस तरह से करता है, focus area इसका कहाँ पे रहता है और कौन से कंट्रीज के लिए काम करता है। तो पहले इन इंपॉर्टेंट features के बारे में जानते हैं। New Development Bank या इसे BRICS बैंक भी कहा जाता है, ये एग्जिस्टेंस में आया था जब भारत के अंदर फोर्थ BRICS समिट हुई थी। चौथा BRICS सम्मेलन जब 2012 में भारत में हुआ, उस समय में भारत ने इस तरह के बैंक की स्थापना का विचार रखा था। ये थॉट जो है, ये विचार जो है, ये संकल्पना ये भारत ने बताई थी। भारत ने एक नव विकास बैंक का विचार रखा, किसके सामने? BRICS कंट्रीज के सामने। यहाँ पे तीसरी दुनिया के साथ साथ अब इंपॉर्टेंट हो जाता है कि ये तीसरी दुनिया क्या है, थर्ड वर्ल्ड क्या है। तो तीसरी दुनिया के देश उन देशों को हम कहते हैं जो ना तो नाटो के अंदर शामिल हैं, ना ही सोवियत गुट के अंतर्गत शामिल हैं। तो उन देशों को, यानी भारत जैसे देश जिन्होंने गुट निरपेक्ष नीति को अपनाया है, किसी भी गुट में हम शामिल नहीं हैं, तो इनको कहा जाता है तीसरी दुनिया, थर्ड वर्ल्ड कंट्री इनको कहा जाता है। देखिए, दुनिया में प्रेजेंट में हम ये कहते हैं कि जियोपॉलिटिक्स बदल रहा है।
और क्योंकि हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि वो कौन-कौन सी परिस्थितियाँ थी जिनके चलते वैश्विक स्तर पे दुनिया में बहुत बड़े बदलाव आए। तो हम बात करें फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की, प्रथम विश्व युद्ध, जिसके बाद हम जानते हैं कि विश्व के देशों ने नए संधि, नए संगठन, नए समझौतों की तरफ बढ़े वो। इसके बाद सेकेंड वर्ल्ड वॉर, जिसके बाद में हमने आईएमएफ को डिस्कस किया ही है कि आफ्टर सेकेंड वर्ल्ड वॉर किस तरह से ब्रेटन वुड्स सम्मेलन हुआ और इस कॉन्फ्रेंस, इस समिट कॉन्फ्रेंस के बाद में किस तरह से नए संगठन जो हैं वो एग्जिस्टेंस में आए, हमने डिस्कस किया ही था। ठीक इसी तरह से कोल्ड वॉर भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, शीत युद्ध, जिसके बाद में फिर से दुनिया में एक परिस्थिति आई जिसके चलते वर्ल्ड वाइड सिनेरियो जो है वो चेंज हुआ। ठीक इसी तरह से पेंडेमिक जो आया है, जो कोविड नाइन्टीन ये महामारी, क्योंकि इसने वैश्विक स्तर पे सभी देशों की अर्थव्यवस्था पे अपना प्रभाव छोड़ा है और हम जानते हैं कि जितने भी डेवलप्ड नेशन हैं, विकसित देश हैं, उनकी अर्थव्यवस्था पे कितना ज़्यादा नकारात्मक प्रभाव रहा है कि वहाँ की ग्रोथ रेट डिक्लाइन कर चुकी है। और इसीलिए रिपोर्ट्स जो आ रही हैं प्रेजेंट में वो इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, क्योंकि अब वैश्विक स्तर पे दुनिया के सभी विकसित देश भी देख रहे हैं जो विकासशील अर्थव्यवस्थाएं हैं उनकी तरफ, क्योंकि जो एमर्जिंग इकोनॉमी है, जो उभरती हुई अर्थव्यवस्था वाले देश हैं, जहां पे बहुत स्कोप बाकी है, क्योंकि वहां की ग्रोथ रेट भी ज़्यादा है, क्योंकि वैश्विक स्तर पे जीडीपी में उनका योगदान भी बढ़ता जा रहा है, तो दुनिया के सभी देश कहाँ अपना ध्यान लगा रहे हैं, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जीडीपी और ग्रोथ रेट में किस तरह से चेंजेस आ रहे हैं प्रेजेंट में। तो ये चार जो हमने स्थितियां देखी कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ, प्रथम विश्व युद्ध, फिर सेकंड वर्ल्ड वॉर, उसके बाद में कोल्ड वॉर और फिर पेंडेमिक। तो इनके बाद में क्योंकि हर एक स्थिति परिस्थिति के बाद में वैश्विक स्तर पे जो चेंजेस, जो बदलाव आए हैं वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं ताकि हमारे बेसिक्स की जो अंडरस्टैंडिंग है वो बेहतर हो सके। तो इसीलिए काफी सारे स्टूडेंट्स ने कमेंट सेक्शन में कोल्ड वॉर पढ़ाने के लिए कहा है, तो डेफिनेटली कोल्ड वॉर को हम डिस्कस करेंगे, हम सेकंड वर्ल्ड वॉर को भी जल्द ही डिस्कस करेंगे। तो आपको कोई भी टॉपिक कभी भी पढ़ना हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता दिया करिए। जो लाइव स्ट्रीम के ऊपर जो कमेंट्स चलते हैं उन पे नहीं, जो कमेंट्स आपके बाद में दिखाई देते हैं उनके अंदर आप अपना मैसेज छोड़ सकते हैं कि आप कौन सा टॉपिक आगामी क्लासेस में पढ़ना चाह रहे हैं, तो डेफिनेटली उस बात को ध्यान में रखा जाएगा। तो देखिए, हम बात कर रहे थे तीसरी दुनिया की कि New Development Bank आखिर काम क्या करता है। ये तीसरी दुनिया के साथ-साथ जो देश किसी भी गुट में शामिल नहीं हुए उन देशों के तो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए काम करता ही है, साथ ही साथ जो डेवलपिंग नेशन है, जो विकासशील देश हैं, उन देशों में बुनियादी ढांचे की आवश्यकताओं और BRICS की सतत विकास परियोजनाओं के वित्त पोषण के लिए BRICS बैंक की स्थापना करना, ये विचार बेसिकली रखा था उस समय इंडिया में। भारत ने ये विचार रखा जब BRICS का समिट हुआ था, सम्मेलन हुआ था उस समय में।
अभी member country कितने हैं? क्या इसमें केवल पांच ही सदस्य हैं क्या, जो BRICS हमने अभी मैप में भी देखे और BRICS जो हम बार बार नाम ले रहे हैं यही इन देशों के नाम हैं। BRICS से तो बी से ब्राजील है, आर से रशिया है, आई से India, China, then South Africa. तो क्या ये पांच ही देश हैं क्या? तो नहीं, इसमें अन्य देश भी शामिल हो सकते हैं, इंक्लूड हो सकते हैं, मेंबर इसके सदस्य बन सकते हैं। अभी बांग्लादेश भी इसका सदस्य बन चुका है New Development Bank का। इसके अलावा यूनाइटेड अरब अमीरात जो है ये भी बन चुका है और इजिप्ट मिस्र भी बन चुका है। और जब हम नेशनल Development Bank की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाते हैं तो उरुग्वे को वहां पे अंडर प्रोसेस दिखाया जा रहा है, यानी इसके शामिल होने की, इंक्लूड होने की, मेंबर बनने की लगभग फॉर्मेलिटीज जो हैं वो पूरी हो चुकी हैं, तो जल्द ही इसको पूरी तरह से शामिल कर लिया जाएगा। इसे उरुग्वे को अभी अंडर प्रोसेस दिखाया जा रहा है, कुछ एक दो फॉर्मेलिटी बाकी हैं, तो इसीलिए। तो प्रेजेंट में अगर हम बात करें कि New Development Bank के सदस्य देश कौन-कौन से हैं, तो BRICS तो है ही है क्योंकि ये तो संस्थापक सदस्य हैं। BRICS के अलावा बांग्लादेश, यूनाइटेड अरब अमीरात, इजिप्ट और उरुग्वे, तो ये देश भी इसमें शामिल हैं। अब आपके लिए होमवर्क क्या है कि इन देशों में, क्योंकि बांग्लादेश तो अब हमारा पड़ोसी देश है, इन देशों की आपको इन कंट्रीज की लोकेशन मैप पे देखनी है। वैसे तो 99% जो स्टूडेंट्स हैं जो पढ़ रहे हैं उनको तो डेफिनेटली इनकी लोकेशन पता होंगी, लेकिन अगर नहीं पता है तो डेफिनेटली आपको ये होमवर्क है कि आपको देखना ही देखना है, ठीक है। देखिए अब हम बात करते हैं कि New Development Bank का focus area कहाँ है, कौन से क्षेत्रों में ये बैंक काम करना चाहता है। डेफिनेटली ये चाहता है कि उन देशों की भूमिका रहे, उन देशों में ज़्यादा से ज़्यादा काम किया जाए जो उभरती अर्थव्यवस्था वाले देश हैं, जो विकासशील देश हैं, डेवलपिंग नेशन जो हैं, उनमें ज़्यादा से ज़्यादा वर्क किया जाए। तो इसका focus area आखिर कौन से सेक्टर्स के ऊपर है। The New Development Bank finances projects and innovates tailored solution to help build a more inclusive, resilient and sustainable future for the planet. तो बात हम कर रहे हैं कि हमारे ग्रह पे इस तरह का विकास किया जाए जो इंक्लूसिव, समावेशी भी हो, रेजिलिएंट भी हो और सस्टेनेबल भी हो। इस तरह का डेवलपमेंट हो ताकि हमारा ग्रह जो है वो आगे बढ़ता रहे, देश जो है, कंट्रीज जो है वो कंटिन्यूस आगे बढ़ते रहें। तो इसका focus area कहाँ पे है ये ध्यान देने वाली बात है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इस तरह से पूछे जा सकते हैं। तो इसका focus area कहाँ पे है? Clean energy and energy efficiency के ऊपर है, ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के ऊपर है, वाटर एंड सैनिटेशन पे है, जल भी और स्वच्छता पे भी है। इसके अलावा पर्यावरण की सुरक्षा के लिए भी, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन के लिए, सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, इसके अलावा डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, इन सभी एरियाज में ये मेनली फोकस होकर काम करता है New Development Bank. यानी इनके प्रोजेक्ट्स के लिए फिर ये लोन भी देता है, इसके लिए टेक्निकल असिस्टेंस भी देता है, ग्रांट भी देता है।
देखिए, financing for a sustainable future, basic बात यह है कि ये वित्त देना चाहता है किसके लिए, भविष्य ऐसा हो जो सतत हो। Financing for a sustainable future, हम बात करते हैं जब कभी विकास की तो हम साथ में क्या जोड़ते हैं, क्या ऐड करते हैं, सस्टेनेबल, सतत होना चाहिए। ऐसा विकास ना हो कि एक ही समय पे संसाधनों का इतना ज़्यादा दोहन कर लिया जाए, इतना ज़्यादा रिसोर्सेज को यूटिलाइज कर लिया जाए कि भविष्य में आने वाली पीढ़ियों के लिए संसाधन ही ना बचे। और क्योंकि हम जानते हैं कि नेचुरल रिसोर्सेज आर लिमिटेड, बहुत ही सीमित हैं हमारे प्राकृतिक संसाधन, तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है कि इस तरह का विकास, डेवलपमेंट हमें चाहिए जो सस्टेनेबल हो, जो सतत हो, ऐसा नहीं कि एक समय के बाद में रुक जाए। नव विकास बैंक की आवश्यकता क्या थी? तो वैसे तो हम आईएमएफ को, वर्ल्ड बैंक को ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं और इन संस्थानों को पढ़ते समय हमने देखा कि किस तरह से जो विकसित अर्थव्यवस्था वाले देश हैं, जो यूरोपियन कंट्रीज हैं, पश्चिमी देश हैं, उनकी तरफ कहीं ना कहीं इनका झुकाव ज़्यादा है, उन कंट्रीज की भूमिका ज़्यादा है इन जो संगठन है, जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं इनके अंदर। तो कहीं ना कहीं जो उभरती अर्थव्यवस्था वाले देश हैं, जैसे कि भारत, जैसे कि ब्राज़ील, ये देश चाहते हैं कि ऐसे संगठन हो जहाँ पे इनका योगदान, इनकी भूमिका रहे। तो इसीलिए यहाँ पे नव विकास बैंक की आवश्यकता क्या थी? तो आईएमएफ और विश्व बैंक का विकसित पश्चिमी देशों की तरफ झुकाव ज़्यादा होना इस बात के लिए था कि इधर झुकाव ज़्यादा है तो इन देशों को चाहिए कि कोई नया संगठन हो, न्यू ऑर्गेनाइजेशन हो। आईएमएफ में BRICS राष्ट्रों को वर्तमान में 15% से भी कम मत अधिकार प्राप्त है, वोटिंग राइट कम है। हाँ, हम जानते हैं कि समय-समय पर बढ़ाया जा रहा है, जैसे हमने बात की थी कि हाँ चाइना का किस तरह से बढ़ाया गया है, हमने बात की थी बास्केट में भी आईएमएफ को डिस्कस करते समय कि किस तरह से बास्केट में चीन की जो, चाइना की जो करेंसी है रेनमिनबी, उसको भी इंक्लूड कर लिया गया है। तो डेफिनेटली वो अपने आप में रिफॉर्म्स ला रहे हैं, लेकिन वो रिफॉर्म थोड़े से स्लो हैं, बजाय इसके कि जीडीपी में, अर्थव्यवस्था में जिस तरह से योगदान इन देशों का तेजी से बढ़ रहा है और आफ्टर पेंडेमिक जो स्थितियां एकदम से सडन चेंज हुई हैं, तो उनके चलते योगदान जल्दी बढ़ना चाहिए। तो यहाँ पे आईएमएफ में BRICS राष्ट्रों को वर्तमान में 15% से भी कम मत अधिकार प्राप्त है, जबकि विश्व की लगभग आधी आबादी इन्हीं देशों में रहती है BRICS में। देखिए, अब तो इंडिया रैंक वन कर रहा है पॉपुलेशन में, जो आधिकारिक ऑफिशियल डेटा है वो भी आ चुके हैं। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जहाँ पे चाइना और इंडिया ये दोनों हैं तो इनका योगदान तो डेफिनेटली, क्योंकि आप समझ पा रहे हैं कि BRICS कंट्रीज में आधी आबादी, आधी पॉपुलेशन रह रही है, इनका रिप्रेजेंट कर रहे हैं ये कंट्री जहां पे आधी आबादी रह रही है। और जब हम बात करते हैं भारत की, भारत की तरफ क्यों अन्य देशों का रुझान इतना ज़्यादा हो चुका है, क्यों ऐसी स्थितियां क्रिएट हो चुकी हैं आफ्टर पेंडेमिक कि जो डेवलप्ड नेशन है वो भी देख रहे हैं भारत की तरफ। एक हमारी लगातार बढ़ती जीडीपी में योगदान, हमारा वैश्विक स्तर पे जीडीपी जो है उसमें हमारा कंटिन्यूअस मैनर में कंट्रीब्यूशन बढ़ता जा रहा है। साथ ही साथ हमारी ग्रोथ रेट डेफिनेटली बहुत ज़्यादा बेहतर रहने वाली है, ये डेटा भी हम डिस्कस कर चुके हैं आईएमएफ को डिस्कस करते समय, रिपोर्ट्स को पढ़ते समय। इसके अलावा जब हम बात करते हैं भारत की, नो डाउट पॉपुलेशन हमारी बढ़ती जा रही है और रैंक वन हम कर रहे हैं, लेकिन अच्छी बात यह है कि कार्यशील मनुष्य भी एक संसाधन होता है और हमारे यहाँ वर्किंग पॉपुलेशन जो है वो सबसे ज़्यादा है। यूरोपियन कंट्रीज़ की बात करें तो वहाँ पे वर्किंग पॉपुलेशन लगातार डिक्लाइन कर रहा है। तो ये भारत के लिए एक बहुत ही सुनहरा मौका है, गोल्डन चांस है कि हाँ बिल्कुल हम दुनिया में अपना लोहा मनवा सकते हैं, ऐसी स्थितियाँ, ऐसी सिचुएशन बन चुकी है। तो ऐसे में चाहिए कि हमारी पॉपुलेशन जो है वो स्किल्ड हो। हमारे यहाँ पे जहां जहां हम लैक कर रहे हैं, जिन जिन सेक्टर में हम लैक कर रहे हैं, वहां पे आगे बढ़ने का हमारे पास पूरा मौका है, चांस है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है कि ये BRICS नेशन अपनी भूमिका को बढ़ाना चाहते थे, इसीलिए इन्होंने विचार रखा कि क्यों ना हम आगे बढ़ करके एक इस तरह के बैंक की स्थापना करें और New Development Bank एग्जिस्टेंस में आया। रूस में 2015, 2012 में भारत में इस पे विचार किया गया और यहाँ पे रूस के अंदर 2015 में सम्मेलन के अंदर वास्तव में NDB जो है वो अस्तित्व में आया। क्योंकि देखिए जब हम इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं तो ऐसा नहीं होता कि आज विचार आया, कल एग्जीक्यूट हो गया, परसों एग्जिस्टेंस में आ गई वो संस्था, ऐसा नहीं होता है। जब हमने ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस को भी डिस्कस किया था तो हमने देखा था कि एक प्रोसेस होती है, फिर उसके बाद में कंट्रीज सिग्नेचर करते हैं, मेंबर बनते हैं, तो पूरी एक प्रोसेस चलती है, उसके बाद वो संस्था काम करना स्टार्ट करती है। तो डेफिनेटली ये विचार तो फोर्थ BRICS समिट के दौरान आ गया था, लेकिन इसके बाद 2015 में जो सम्मेलन हुआ वहां पर ये एग्जिस्टेंस में आया था। तो इसीलिए आपसे क्वेश्चन भी तो इसी तरह पूछे जाते हैं ना, ये विचार कब आया था, ये अस्तित्व में कब आया था, एग्जिस्टेंस में कब आया था, इस पे सिग्नेचर करके सदस्य राष्ट्रों ने अपनी सहमति कब दे दी थी। तो इसीलिए इस तरह के क्वेश्चन आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछे जाते हैं। इसका मुख्यालय कहाँ पे है, हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो शंघाई चीन के अंदर है। NDB के अध्यक्ष हैं मार्कोस पराडो ट्रोएजो, ये ब्राजील के हैं और जुलाई 2020 से ये काम कर रहे हैं एज ए NDB प्रेसिडेंट। अध्यक्ष का कार्यकाल होता है पांच वर्षों का। ये तो वैसा ही है जो आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक में हम डिस्कस करके आए थे फाइव इयर्स के लिए। हमारी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के लिए भी सदस्यों को कितने समय के लिए, पांच वर्ष के लिए, तो वही पांच वर्ष है यहाँ पे। NDB के अध्यक्ष का चुनाव रोटेशन के आधार पे होता है, यानी इन कंट्रीज में रोटेशन के आधार पे। तो ये अच्छी बात है क्योंकि अन्य संस्थानों को पढ़ते समय हमने इस तरह का रोटेशन नहीं देखा, और ये भी डिमांड है अन्य देशों की कि इन संस्थानों में आखिर उन्हीं कंट्रीज के मेंबर्स जो हैं वो प्रेसिडेंट क्यों चुने जाते हैं, तो अन्य देशों का भी नंबर आना चाहिए डेफिनेटली। New Development Bank एक बहुपक्षीय विकास बैंक है जिसका उद्देश्य है बुनियादी ढांचे और सतत विकास परियोजनाओं के लिए संसाधनों को जुटाना, रिसोर्सेज को कलेक्ट करना। The New Development Bank is a multilateral development bank aimed to at mobilizing resources for infrastructure and sustainable development projects.
NDB के मुख्य कार्य क्या हैं, क्या फंक्शंस करता है? एग्जिस्टेंस में तो आ गया, BRICS देशों ने इसकी स्थापना कर दी, इसको एस्टेब्लिश कर दिया, अब ये काम क्या करता है ध्यान देना है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि ये पब्लिक और private, both, both public and private sector, सार्वजनिक और निजी दोनों ही क्षेत्रों की अवसंरचनात्मक और संधारणीय विकास परियोजनाओं को ये ऋण भी देता है, लोन भी देता है, इक्विटी भी और अन्य वित्तीय माध्यमों से भी ये सहायता करता है। तो लोन भी देता है, ग्रांट भी देता है, इक्विटी भी देता है, इसके लिए टेक्निकल असिस्टेंस भी देता है। NDB के द्वारा मुख्य रूप से जिन क्षेत्रों के लिए ऋण दिया जाता है वो है परिवहन, स्वच्छता, सिंचाई, जल प्रबंधन, ऊर्जा, स्वच्छ ऊर्जा और स्वच्छता, शहरी विकास और सामाजिक अवसंरचना, जिसके लिए NDB जो है वो लोन प्रोवाइड करवाता है, ऋण देता है। NDB की मुख्य विशेषताएं क्या हैं? तो प्रारंभ में तो NDB के पांच जो देश थे ये संस्थापक सदस्य थे इसके, ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिणी अफ्रीका। जैसे ही BRICS नाम आता है तो इन्हीं से, इन्हीं लेटर्स से इन कंट्रीज के नाम स्टार्ट हो रहे हैं, तो इजी है आपके लिए याद करना। यूनाइटेड नेशन के सभी सदस्य राष्ट्र भी इसकी सदस्यता प्राप्त कर सकते हैं, ध्यान देना, ऐसा नहीं है कि अन्य जो देश हैं वो इसमें शामिल नहीं हो सकते, बिल्कुल हो सकते हैं। हमने हमारे दरवाजे बिल्कुल खुले रखे हैं कि हाँ भाई आओ सदस्य बनो, कोई इशू नहीं है। परंतु BRICS राष्ट्रों, लेकिन एक कंडीशन है कि भाई जिस बात के लिए हम नए संधि संगठन समझौते कर रहे हैं, नए ऑर्गेनाइजेशंस बना रहे हैं, कहीं वो बात ही खत्म ना हो जाए। हम चाहते हैं कि हमारे देशों का, यानी इन्हीं पांचों देशों का जो भूमिका है, जो इनका योगदान है, जो इनका कंट्रीब्यूशन है, जो इनका मत अधिकार है, उसमें बदलाव ज़्यादा नहीं होने चाहिए। इनका यहाँ पे वोटिंग राइट रहना चाहिए। तो यहाँ पे परंतु यहाँ पे क्या कंडीशन लगाई है कि BRICS राष्ट्रों का हिस्सा मत अधिकार के पचपन प्रतिशत से कम नहीं होगा, यानी जो देश इसमें शामिल होना चाहते हैं वो शामिल हों, लेकिन इन पांचों देशों का जो संस्थापक सदस्य है पचपन परसेंट से इनका रिड्यूस नहीं होना चाहिए वोटिंग राइट। NDB ने अपने दीर्घकालिक विकास के लिए धीरे-धीरे सदस्यता का विस्तार करना स्टार्ट किया और यहाँ पे हम जानते हैं, अभी हमने देखा कि बांग्लादेश को, संयुक्त अरब अमीरात को, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स को, मिस्र को NDB में शामिल कर लिया गया है और उरुग्वे को शामिल किए जाने की प्रोसेस कंटिन्यूस चल रही है, ये योजना है। एक सदस्य एक वोट की नीति है, यहाँ पे ध्यान देना है। जैसे हमारे देश में जब आप वोट देने जाते हैं तो आप एक व्यक्ति का एक वोट हमारे यहाँ काउंट होता है, है ना। ठीक इसी तरह की नीति यहाँ पे अपनाई गई है, यानी डेमोक्रेसी जैसा। लेकिन हाँ, हमारे देश में जब प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन होते हैं तो वहां पे एक सदस्य एक वोट की नीति काम नहीं करती। इसको हम बाकायदा राष्ट्रपति प्रेसिडेंट को पढ़ते समय डिस्कस कर चुके हैं कि किस तरह से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के वोट की जो वैल्यू है वो निकाली जाती है, उस फॉर्मूले को भी हम पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पे एक सदस्य एक वोट, जैसे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के इलेक्शन में जब हम वोट देने जाते हैं, विधानसभा के पंचायतों के चुनाव के अंदर जब हम वोट देने जाते हैं तो एक सदस्य is equal to one vote रहता है। ठीक वैसा ही यहाँ पे है, एक सदस्य एक vote, one member one vote policy.
विश्व बैंक और आईएमएफ की तरह इसमें सदस्यों को विटो प्राप्त नहीं होता है, किसी तरह का विटो नहीं है। बैंक का लक्ष्य कम समय के अंदर, NDB का एक ये भी टारगेट रखा गया है कि अगर लोन देना है प्रोजेक्ट्स के लिए, विकासशील अर्थव्यवस्थाओं को और आगे बढ़ाने के लिए लोन देना है, तो क्यों ना इस प्रोसेस को बहुत फास्ट बना दिया जाए। तो विद इन सिक्स मंथ बैंक का लक्ष्य है कम समय के अंदर ऋण की पूरी प्रोसेस को कंप्लीट कर लेना, इस बात पे विचार कर लेना, ऋण देना है, कितना अमाउंट देना है, इन सारी प्रोसेस को कंप्लीट कर लेना। छह महीने के अंदर ऋण का आकार प्रकार निर्धारित करना, बातचीत करना और उसे स्वीकृत कर देना। अगर देना है तो विद इन सिक्स मंथ पूरा अप्रूवल के साथ दे देना। कारण इसका क्या है, और ज्यादा लंबा और ज्यादा समय लगाने से कोई बेनिफिट नहीं है, क्योंकि कंट्री के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो सिक्स मंथ का टाइम भी बहुत होता है, तो यहाँ पे छह महीने का समय तो लिया जाता है। भारत और NDB, आखिर भारत किस तरह से एग्जिस्ट कर रहा है, क्योंकि भारत संस्थापक सदस्य है तो NDB में भारत में परियोजनाओं के लिए ऋण प्रदान करने के लिए NDB के द्वारा स्वीकृति दी गई है। मध्य प्रदेश में लगभग 1500 किलोमीटर जिला सड़कों के पुनरुद्धार के लिए 35 करोड़ डॉलर तक का ऋण दिया गया है, यानी NDB ने भारत को खूब लोन दिया है। राजस्थान में जल क्षेत्र की पुनर्संरचना परियोजना के लिए हमें ऋण मिला है। लगभग 5000 मेगावाट अक्षय ऊर्जा, क्योंकि एनर्जी, क्लीन एनर्जी सेक्टर के लिए भी काम करता है NDB, तो यहाँ पे अक्षय ऊर्जा के उत्पादन के लिए सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा केंद्रों के लिए भी यहाँ पे निवेश कर रहा है NDB. तो इस तरह से NDB भारत की सहायता कर रहा है और इसीलिए हमने इसका, इसकी स्थापना की ही थी ताकि ये विकासशील अर्थव्यवस्था वाले देशों को उनके प्रोजेक्ट्स को पूरा करने के लिए काम कर सके, लोन दे सके। NDB को A A plus, triple A rating के जस्ट बाद में एग्जिस्ट करता है ए ए प्लस रेटिंग, है ना। तो ए ए प्लस अंतर्राष्ट्रीय क्रेडिट रेटिंग इसको मिली हुई है, जो कि बहुत अच्छी बात है। 2022 में NDB के पांचों सदस्यों का हिस्सा वैश्विक जीडीपी में अगर हम देखें तो ये है 31.59%, यानी एक तिहाई हिस्सा इन्हीं देशों का है। यहाँ पे NDB के समक्ष चुनौतियां क्या हैं, तो चीन का प्रभुत्व इसमें बढ़ता जा रहा है, चीन का प्रभुत्व ज्यादा है इसमें। चीन अपनी ज्यादा बड़ी परियोजनाओं के लिए NDB का प्रयोग कर सकता है। NDB के पास जो अमाउंट है उसको चाइना अपने फायदे के लिए, अपनी बड़ी परियोजनाओं के लिए ज्यादा काम में ले सकता है। तो ऐसा यहाँ पे एक चैलेंज भी है NDB के सामने। अब हम देखते हैं एशियाई Development Bank ADB. ADB क्या है, इसकी स्थापना की गई थी 1966 के अंदर। देखिए जो 2015 में एग्जिस्टेंस में आया, इसके अलावा AIIB, AIIB को भी हम डिस्कस करेंगे। तो ये क्योंकि नए नए तरह के बने हुए संस्थान हैं और क्योंकि इनकी तरफ क्यों रुझान बढ़ रहा है इस बात को हम जान चुके हैं, तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाना ऑब्जेक्टिव में भी इवन मेंस के अंदर भी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि क्या भूमिका है आखिर इन नए संगठनों की, नए ऑर्गेनाइजेशंस की। तो ADB 66 में बनाया गया था। बहुपक्षीय विकास बैंक के रूप में इसकी स्थापना हुई थी। मल्टीलेटरल Development Bank के रूप में इसे एस्टेब्लिश किया गया। आरंभ में इसके सदस्यों की संख्या केवल 31 थी, जो कि प्रेजेंट में ADB के सदस्यों की संख्या अड़सठ हो चुकी है। हाँ, ADB ने भी भारत की परियोजनाओं के लिए खूब लोन दिया है। मुख्यालय कहाँ है? मनीला, फिलीपींस के अंदर है। सबसे नया सदस्य निएउ है, जो कि 2019 में इसका सदस्य बना है। एशिया से बाहर के देश भी इसके सदस्य हैं। नाम से कंफ्यूज मत हो जाना। नाम क्या है? Asian Development Bank. पता चले आपने खुद से ये सोच लिया कि केवल एशिया के देशों के लिए विकास के लिए ये बैंक काम करता है, लोन देता है, उनको ग्रांट देता है, उनको सदस्य बनाता है। नहीं, एशिया से बाहर के यानी अदर कॉन्टिनेंट के भी जो सदस्य हैं वो भी इसके मेंबर बन सकते हैं। एशिया के बाहर के देश भी इसके सदस्य हैं, जैसे अमेरिका। विश्व बैंक के समान, यानी ये वर्ल्ड बैंक के मॉडल पे ही इसको बनाया गया था। विश्व बैंक के समान ही यहाँ पे भारित मतदान प्रणाली है। सदस्यों को, मेंबर्स को उनकी पूंजी के अंशदान के अनुपात के अंदर मतों की संख्या प्राप्त होती है। लेकिन New Development Bank अब क्योंकि 2015 में एग्जिस्टेंस में आया है, तो जितने भी challenges थे उनको दूर करने की कोशिश की गई है। One member is equal to one vote system यहाँ पे रखा गया है। लेकिन ये वर्ल्ड बैंक के उसी मॉडल पे आधारित था। तो यहाँ पे जिस सदस्य देश की पूंजी का अंशदान कंट्रीब्यूशन कैपिटल का जितना ज्यादा, उसी अनुपात में उसके मत की संख्या। शेयर पूंजी का सबसे बड़ा हिस्सा इसके अंदर जापान का है, यानी ADB के अंदर कहीं ना कहीं डोमिनेट जो कर रहा है कंट्री वो है जापान। जापान, इसके बाद फिर अमेरिका, फिर चीन और भारत तो फोर्थ नंबर पे एग्जिस्ट करता है। भारत का स्थान कौन सा है? फोर्थ है। इसीलिए ADB के जितने भी अध्यक्ष रहे हैं वो रहे हैं जापान के। अध्यक्ष का पांच वर्ष का कार्यकाल होता है, जो कि कंटिन्यूअस पांच का ही डिस्कस करते आ रहे हैं हम। उसको दोबारा भी वापस भी उसे निर्वाचित किया जा सकता है। ADB के वर्तमान अध्यक्ष हैं मासात्सुगु असाकावा, है ना, जापानी नेम है तो आप अपने हिसाब से प्रोनाउंस इसे कर लेना। मासात्सुगु असाकावा, जो जनवरी 2020 से इस पद पे हैं। ADB के उद्देश्य क्या हैं? जैसे NDB के पर्पज हमने देखे, ठीक वैसे ही एशिया और प्रशांत क्षेत्र, ध्यान रखना है यहाँ पे एशिया और साथ में प्रशांत क्षेत्र जो है, पैसिफिक रीजन जो है, वहां से निर्धनता, पॉवर्टी को इनका उन्मूलन करना और विकासशील देशों को जीवन की गुणवत्ता के सुधार में सहायता करना, ये ADB का पर्पज था जब इसे बनाया गया। आर्थिक स्थिरता और संधारणीय विकास को सुनिश्चित करना। डेफिनेटली जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो हम जानते हैं कि आईएमएफ को, वर्ल्ड बैंक को जिस पर्पज से बनाया गया था, वर्ल्ड बैंक में भी हमने देखा कि किस तरह से समय के साथ, उस समय पर्पज था कि भी आफ्टर सेकेंड वर्ल्ड वॉर दुनिया के देश बर्बाद हो चुके हैं, उनको फिर से निर्माण करने की, उनको सहायता की आवश्यकता है, उनको फाइनेंस चाहिए, उनको रिकंस्ट्रक्शन में हेल्प चाहिए, तो इसलिए वर्ल्ड बैंक काम कर रहा था। लेकिन समय के साथ साथ हम जानते हैं एनवायरनमेंट एक बहुत बड़ा चैलेंज सभी कंट्रीज के सामने बन करके आया, तो इससे लड़ने में भी वर्ल्ड बैंक जो है वो किस तरह से जो परियोजनाएं हैं उनको मदद करता है। तो धीरे धीरे नो डाउट इन जो इंस्टीट्यूशंस हैं, ये जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, संगठन हैं, इनकी जो भूमिका होती है वो भी समय के साथ बदलती रहती है। तो यहाँ पे आर्थिक स्थिरता और संधारणीय विकास को सुनिश्चित करना, और जो प्रेजेंट में यानी जो इन डिकेड्स में, इस डिकेड में जो संस्थान ऑर्गेनाइजेशंस बने हैं, डेफिनेटली वो पहले से ही ये तय करके चलें कि हमें पर्यावरण पे पूरा ध्यान देना है, उन परियोजनाओं को बहुत जल्दी और ज़्यादा वित्त देना है जो कि क्लीन एनर्जी के लिए वर्क करें, जो पर्यावरण के लिए वर्क करें। तो डेफिनेटली पहले से ही ध्यान इस तरफ दिया जा रहा है। लेकिन जब हम बात करते हैं आईएमएफ की, जब हम बात करते हैं वर्ल्ड बैंक की, आईएमएफ तो चलिए economic crisis, balance of payment is equal to IMF हमने पढ़ा था। वर्ल्ड बैंक में जो हमने आईबीआरडी को, आईडीए को, आईएफसी को, मीगा को, इसके अलावा आईसीएसआईडी को, जो हमने पांचों संस्थानों को डिस्कस किया, तो हमने पर्पज पढ़ा था ना कि क्यों इनकी स्थापना की गई थी। तो उनकी स्थापना के पीछे जो उस समय उद्देश्य था और जो प्रेजेंट में सिनेरियो चेंज होने पे उनमें भी बदलाव हुए हैं, ये बात हमने डिस्कस की थी। तो आर्थिक स्थिरता और संधारणीय विकास को सुनिश्चित करना, ADB काम कैसे करता है, क्या कार्य करता है, तो ये डेवलपिंग नेशन जो है, विकासशील सदस्य देशों को आर्थिक और सामाजिक उन्नति के लिए ऋण और इक्विटी निवेश प्रदान करता है। परियोजनाओं के लिए नियोजन और निष्पादन में टेक्निकल असिस्टेंस, तकनीकी सहायता देता है, technical assistance in planning and execution of projects. एशियाई विकास आउटलुक, यहाँ पे फिर से स्टार लगाना, एशियाई विकास आउटलुक का ADB के द्वारा वार्षिक प्रकाशन किया जाता है। जैसे हमने वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक को देखा था, ठीक उसी तरह से यहाँ पे एशियाई विकास आउटलुक को कौन पब्लिश करता है, तो ADB, Asian development bank publish करता है। अब डेफिनेटली इस रिपोर्ट में यही बताया जाता है क्या ग्रोथ रेट चल रही है, किस तरह से वर्ल्ड वाइड सिनेरियो चेंज होने से क्या इंपैक्ट आए हैं, कोविड नाइन्टीन के बाद किस तरह के प्रभाव रहे हैं देशों की अर्थव्यवस्थाओं पे, और अब इस समाधान के साथ किस तरह से आगे बढ़ना है, तो रिपोर्ट बताई जाती है। ADB का focus area क्या है, जैसे NDB का focus area था, ठीक उसी तरह से ADB का focus area क्या है, ऊर्जा, एनर्जी, परिवहन, शहरी विकास, जल, कृषि और खाद्य सुरक्षा, जलवायु परिवर्तन और आपदा जोखिम प्रबंधन, शिक्षा, पर्यावरण, स्वास्थ्य। क्या वहां पे NDB को पढ़ते समय हमने शिक्षा को पढ़ा था क्या? यही डिफरेंस आपको ऑब्जेक्टिव के लिए तैयार करने होते हैं कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में अगर डाल दिया जाए और आपसे पूछ लिया जाए focus area, तो आपको पता होना चाहिए।
हाँ, ADB में कुछ नहीं छोड़ा गया। देखिए, शिक्षा भी है, स्वास्थ्य भी है, पर्यावरण भी है, सूचना और संचार, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी भी, गवर्नेंस एंड पब्लिक मैनेजमेंट भी, सतत विकास लक्ष्य भी, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स भी, क्षेत्रीय सहयोग और समन्वय, सार्वजनिक निजी सहयोग भी। यहाँ पे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, जो बार-बार हम अर्थव्यवस्था को डिस्कस करते समय, प्रोजेक्ट्स को पढ़ते समय हम बात करते हैं triple P model, public private partnership, triple P model को हम डिस्कस करते हैं, तो वो भी यहाँ पे। इसके अलावा यहाँ पे sustainable development goals, regional corporation and coordination, तो क्षेत्रीय सहयोग और समन्वय, तो ये इसके क्या है, focus area है जहां पे ये वर्क करता है। भारत और ADB, ADB ने भारत को बहुत सहयोग किया है। 200 से भी ज़्यादा परियोजनाओं के लिए हमारे यहाँ पे ADB ने हमारी वित्तीय सहायता की है। देखिए, भारत इसका संस्थापक सदस्य है बनने से लेकर, और ADB का फोर्थ बड़ा शेयर धारक है। सबसे बड़ा जापान है, फिर अमेरिका, फिर चाइना और उसके बाद स्थान आता है भारत का। ADB ने भारत को 200 से भी ज्यादा, लगभग 228 से भी ज्यादा परियोजनाओं को, 228 से भी ज्यादा परियोजनाओं को वित्त पोषण किया है। तो ADB ने भारत को विभिन्न परियोजनाओं के लिए सॉवरेन लोन, संप्रभु ऋण दिए हैं। ADB has given sovereign loans to India for various projects. परिवहन के क्षेत्र में, ट्रांसपोर्ट सेक्टर के अंदर दक्षिणी एशियाई उपक्षेत्रीय आर्थिक सहयोग और बिहार नवगंगा पुल परियोजना, इसके लिए हमारी हेल्प की है ADB ने। ऊर्जा, एनर्जी सेक्टर को अगर हम देखें तो गलियों, घरों तक जल पंपों के लिए बिजली बचत वाली प्रकाश व्यवस्था के लिए मांग आधारित ऊर्जा बचत निवेश परियोजनाएं। शहरी क्षेत्र में देखें तो नवीकरण और शहरी परिवहन, स्मार्ट शहर पहल और अटल मिशन, इनके लिए भी वित्तीय सहायता की है ADB ने हमारी। वित्त क्षेत्र में अगर हम देखें तो छतों के ऊपर सौर संयंत्र लगाने के लिए निवेश कार्यक्रम के लिए पीएनबी को भी ऋण दिया है किसने, ADB ने, Asian Development Bank ने। कृषि और प्राकृतिक संसाधनों के क्षेत्र में अगर हम देखें तो जल उपयोग दक्षता और जलवायु लचीलापन, इसके कुछ प्रमुख क्षेत्रों में सहायता प्रदान करना। अवसंरचना के क्षेत्र में विशाखापट्टनम चेन्नई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर को हम डिस्कस कर चुके हैं। औद्योगिक गलियारा, जो विशाखापट्टनम चेन्नई औद्योगिक गलियारा है, इसके लिए भी वित्तीय सहायता, फाइनेंशियल मदद की है हमारी ADB ने। गैर संप्रभु सहायता भी ADB करता है। श्रेणी के अंतर्गत ADB प्रत्यक्ष ऋण, इक्विटी निवेश, ऋण प्रतिभूति और व्यापार वित्त प्रदान करता है। आगामी डिकेड के लिए, अगर आगामी भविष्य के लिए हम देखें तो एक स्ट्रेटजी है, एक रणनीति है ADB की, इसे नाम दिया गया है स्ट्रेटजी 2030। एक नई कॉरपोरेट रणनीति है। इस रणनीति स्ट्रेटजी को बनाने के पीछे पर्पस क्या था, उद्देश्य क्या था, तो वैश्विक और क्षेत्रीय विकास संबंधित जो challenges हैं, जो चुनौतियां हैं, उनसे अधिक प्रभावी ढंग से निपटने के लिए ऑब्जेक्टिव है to deal more effectively with global and regional development challenges. तो जो चुनौतियां हैं, challenges हैं, उनसे बहुत प्रभावी ढंग से निपटने के लिए एशिया प्रशांत क्षेत्र में ज्ञान, वित्त और आपसी साझेदारी से निर्धनता उन्मूलन, जो पोवर्टी है उसको खत्म करना और सतत सतत विकास को बढ़ावा देना, सस्टेनेबल डेवलपमेंट को बढ़ावा देना, एनकरेज करना, इसके लिए काम करता है। इसके लिए स्ट्रेटजी 2030 हमने बनाई है। हमने का मतलब ADB ने बनाई है। इस रणनीति के उद्देश्य और कार्य ठीक उसी तरह से हैं जिस तरह से सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल ने 2030 के लिए जो नीति अपनाई है, विकास एजेंडा के लिए वित्त पोषण, जलवायु परिवर्तन पर जो पेरिस समिट, पेरिस समझौता हुआ है, उसके जिस तरह के उद्देश्य कार्य हैं, ठीक वैसे ही ADB के जो स्ट्रेटजी 2030 है उसके कार्य उद्देश्य हैं। जैसे आपदा जोखिम न्यूनीकरण के लिए जो सेंदाई रूपरेखा है, अगर आपने ये नाम नहीं सुना है तो डेफिनेटली हम कभी डिस्कस कर लेंगे। सेंदाई रूपरेखा और अवसंरचना विकास पर जी ट्वेंटी का जो एजेंडा के जो उद्देश्य हैं, कार्य हैं, ठीक वैसा ही स्ट्रेटजी 2030 है ADB का। दक्षिणी एशियाई क्षेत्र में ADB तीव्र शहरीकरण, पर्यावरणीय क्षति और बेरोजगारी, इन सबको खत्म करने के लिए उत्तम शिक्षा, पर्यावरण को जो क्षति हो रही है उसको कम करना, बेरोजगारी को कम करना, तीव्र शहरीकरण, उत्तम शिक्षा, स्वास्थ्य सुविधा प्रदान करना, जलवायु तथा आपदा प्रबंधन के लिए तैयार रहने पर यह जोर देता है। चुनौतियां क्या हैं Asian Development Bank के सामने? भारत को खूब प्रोजेक्ट्स के लिए इसने वित्त मुहैया करवाया है। Asian Development Bank में अगर भारत को देखें तो फोर्थ नंबर, फोर्थ रैंक पे एग्जिस्ट करता है भारत। इसके अलावा यहाँ पे challenges क्या हैं इसके सामने, क्योंकि हाँ बहुत अच्छे अच्छे सेक्टर्स के अंदर काम कर रहा है ADB, लेकिन यहाँ पे ADB के सामने धन की कमी, कहीं ना कहीं लैक ऑफ कैपिटल, पूंजी की कमी, धन की कमी, ये इसके सामने एक चैलेंज है। बड़े शेयर धारक कौन है? जापान, अमेरिका, चीन और फिर नंबर आता है भारत का। तो जापान और अमेरिका का डोमिनेंस जो है ये यहाँ पे भी प्रभुत्व ज्यादा है और प्रभुत्व होने से भी शेयर पूंजी का विस्तार नहीं हो पाता है। तो कहीं ना कहीं ये जो डेवलप्ड नेशन डोमिनेट कर रहे हैं यहाँ पे, इसलिए अब हम AIIB को डिस्कस करने वाले हैं, जहां पे जापान अमेरिका सदस्य नहीं है, तो AIIB को भी डिस्कस करते हैं। यहाँ पे जापान और अमेरिका कहीं ना कहीं डोमिनेट कर रहे हैं। अब हम बात करते हैं एशियाई अवसंरचना विकास बैंक की, Asian infrastructure investment bank AIIB। यह एक बहुस्तरीय विकास बैंक है। ये भी क्या है, तीनों की तीनों के हमने क्या पढ़ा है, मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक है ये। स्थापना इसकी 2016 में की गई, तो 2016 में आप समझ पा रहे हैं इसको स्थापित किया गया है। तो डेफिनेटली उन सभी चुनौतियों, समस्याओं, challenges को इससे हटाया गया है, जिसके चलते विकसित अर्थव्यवस्था वाले देश यहाँ पे डोमिनेट ना करें और विकासशील उभरती हुई अर्थव्यवस्था वाले जो देश हैं उनका यहाँ पे दबदबा रहे, है ना।
तो देखिए, स्थापना इसकी 2016 में की गई, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं इसके सामने भी एक चैलेंज है कि यहाँ पे चीन डोमिनेट कर रहा है कहीं ना कहीं AIIB के अंदर भी। तो देखिए, स्थापना 2016 में की गई, उद्देश्य क्या था? एशिया में सामाजिक और आर्थिक परिणामों में सुधार करना, to improve social and economic outcomes in Asia. नाम में ही एशिया है। देखिए, एशिया प्रशांत क्षेत्र के अंतर्गत अवसंरचना निर्माण में सहायता प्रदान करने और सुधार के लिए चीन के द्वारा इस प्रकार के बैंक का विचार जो है वो प्रस्तुत किया गया था। पश्चिमी देशों के प्रभुत्व वाली बहुस्तरीय संस्थान, जब कभी बात आती है New Development Bank की, जब कभी बात आती है Asian Development Bank की, जब बात आती है AIIB की, तो इस समय आप ध्यान रख सकते हैं कि ये जो पश्चिमी देशों का, यूरोपीय कंट्रीज का, डेवलप्ड नेशन का जहां पे डोमिनेंट ज्यादा है, तो उन देशों की बजाय जैसे कि आईएमएफ, विश्व बैंक, यहां से जो असंतोष हुआ था विकासशील उभरती हुई अर्थव्यवस्था वाले देशों को, उसको खत्म करके कई सदस्य AIIB में धीरे-धीरे शामिल हो रहे हैं और इसीलिए इसकी स्थापना ही की गई थी। Many of its members are joining the AIIB due to dissatisfaction with Western dominated multilateral institutions such as the IMF and the World Bank. तो बहुत से सदस्य वहां से इधर आने के पीछे कारण क्या है कि वहां पे उन्हीं देशों का प्रभुत्व बना हुआ है। अब आवश्यकता है उनको रिफ्रेम, रिकंस्ट्रक्ट करने की, उनमें रिफॉर्म्स होने की। तो हाँ, ये बात हम आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक के समय भी डिस्कस कर चुके हैं, तो इसीलिए इन संस्थानों को स्थापित किया जा रहा है। इस तरह के स्टेटमेंट आप अपनी आंसर राइटिंग में इंक्लूड कर सकते हैं। AIIB में 105 राष्ट्र जो हैं वो member country हैं इसके। अभी इसके भारत समेत नवासी सदस्य हैं और 16 इसके भावी सदस्य हैं। एशिया से बाहर के भी देश जो हैं वो इसके सदस्य हैं, जैसे ऑस्ट्रेलिया, इसके नाम में भी एशिया जुड़ा हुआ है, लेकिन इसके बावजूद इसमें Australia, Canada, Brazil, France, Germany, UK, दक्षिण अफ्रीका, ये देश भी इसके मेंबर हैं। अमेरिका और जापान, यहाँ पे स्टार लगाना, ये जो ADB Asian Development Bank में जो डोमिनेट कर रहे थे वो इसके सदस्य नहीं है, मेंबर नहीं है यहाँ पे। जापान, अमेरिका भी और जापान भी। जैसे New Development Bank जो 2015 में एग्जिस्टेंस में आया, अस्तित्व में आया, तो डेफिनेटली वहां पे BRICS कंट्रीज ने पहले ही कह दिया बाकी देश सदस्य बने लेकिन 55% से ज्यादा हम आपको राइट्स नहीं देंगे, अधिकार नहीं देंगे, ये इतना परसेंटेज तो कम से कम हमारे पास हम होल्ड करके रखेंगे। AIIB का मुख्यालय कहाँ पे है? तो बीजिंग चीन के अंदर है। वर्तमान अध्यक्ष इसके कौन है? तो चीन के जिन लिंकॉन जो है, लिकॉन, ये इसके अध्यक्ष हैं, प्रेसिडेंट हैं। उर्जित पटेल, अब जब आप इसकी वेबसाइट पे जाके वाइस प्रेसिडेंट देखते हैं तो वहां पे आपको पांच वाइस प्रेसिडेंट दिखाते हैं, अलग-अलग रीजन, अलग-अलग क्षेत्र में। यहाँ पे उर्जित पटेल जो कि हमारे आरबीआई के फॉर्मर गवर्नर, पूर्व गवर्नर रह चुके हैं, वो यहाँ पे वाइस प्रेसिडेंट हैं, उपाध्यक्ष हैं। किसके अंतर्गत उपाध्यक्ष हैं? देखिए, निवेश संचालन क्षेत्र वन में, रीजन फर्स्ट इन्वेस्टमेंट ऑपरेशंस में वो यहाँ पे वाइस प्रेसिडेंट है। प्रेसिडेंट एक ही है, लेकिन AIIB के अंतर्गत आप जब वेबसाइट पे जाते हैं वहां पे पांच वाइस प्रेसिडेंट आपको शो किए जाते हैं, तो उनमें से एक कौन है? उर्जित पटेल है। AIIB निम्नलिखित क्षेत्रों को प्रमुखता देता है, तो ये कौन से एरियाज को फोकस में रखता है? तो ग्रामीण अवसंरचना और कृषि विकास, ऊर्जा और विद्युत, एनर्जी को हमने तीनों में ही पढ़ा है, New Development Bank के अंतर्गत भी, ADB में भी और AIIB में भी। ऊर्जा और विद्युत, पर्यावरण सुरक्षा, ये भी तीनों के अंतर्गत पढ़ा है। शहरी विकास, जल आपूर्ति, स्वच्छता, परिवहन और दूरसंचार। यहाँ पे आपको शिक्षा नहीं दिखाई दे रहा है, है ना? तो कुछ डिफरेंस तीनों के अंदर है, तो वही वहीं से तो आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं। AIIB के पास में 100 अरब डॉलर, 100 अरब अमेरिकी डॉलर की संचित पूंजी है, जिसमें से चीन के द्वारा 29.78 अरब अमेरिकी डॉलर का योगदान दिया गया है। यानी इस पूंजी के अंतर्गत हम ये देख रहे हैं कि चीन AIIB में डोमिनेट कर रहा है। यहाँ पे 100 अरब अमेरिकी डॉलर में से 30 परसेंट, ट्वेंटी नाइन पॉइंट सेवन एट, यानी लगभग 30 प्रतिशत, एक तिहाई के आसपास जो हिस्सा है वो क्योंकि चीन ने यहाँ पे कंट्रीब्यूट किया है। यहाँ पे भारत का हिस्सा कितना है? तो 8 बिलियन डॉलर भारत का हिस्सा है। यहाँ पे मत अधिकार सदस्य देशों की अर्थव्यवस्था के आकार पे आधारित है, ठीक वैसे ही जैसे हमने आईएमएफ को डिस्कस करते समय देखा था कि आईएमएफ के अंदर जो कोटा निर्धारित होता है, जिस कोटे से आपको वोटिंग राइट मिलते हैं, तो मत देने का अधिकार कैसे कोई देश बढ़वा सकता है? जब उसका कोटा बढ़ेगा। कोटा कैसे बढ़ेगा? जब उस देश की अर्थव्यवस्था का आकार बड़ा होगा। तो यहाँ पे मत अधिकार सदस्य देशों की अर्थव्यवस्था के आकार पे आधारित है। यहाँ पे एक रीजनिंग समझना कि हमने कहा चाइना जो है, चाइना के पास अगर हम बात करें वोटिंग राइट की, तो चाइना के पास 26.5% वोटिंग राइट है। और जब AIIB के अंतर्गत सुधार करना हो, किसी तरह का कोई रिफॉर्म करना हो AIIB में, तो इसके लिए चाहिए 70% वोट जो हैं वो फेवर में होने चाहिए। अब आपको ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, क्या AIIB में सुधार करने के लिए, रिफॉर्म करने के लिए, किसी तरह का बदलाव करने के लिए क्या चाइना की आवश्यकता है? क्या क्या बिना चाइना नहीं किया जा सकता क्या? अगर चाइना डोमिनेट कर रहा है यहाँ पे तो, तो बिल्कुल बिना चाइना के भी किया जा सकता है। क्यों? क्योंकि वोट तो होते हैं 100%। इस 100% में से अगर हम चाइना का हिस्सा 26.5% निकाल भी दें, इसके बाद भी 73.5% वोट तो और बच गए हैं, है ना। और यहाँ पे इतनी रीजनिंग तो लगा ले जाएंगे आप। और यहाँ पे हम क्या देख पा रहे हैं कि AIIB के लिए चाहिए 70%, तो चाइना का हिस्सा निकाल भी दिया कि चाइना ने नहीं वोट फेवर में किया रिफॉर्म्स के, बदलाव के, उसके बावजूद भी अन्य देशों के पास कितना है वोटिंग राइट? 73.5। तो बिना चाइना के भी रिफॉर्म हो सकता है क्या? हाँ बिल्कुल हो सकता है। तो तीन चीजें आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है कि AIIB के रिफॉर्म के लिए 70% वोट चाहिए, चाइना का जो वोटिंग परसेंटेज है वो है 26.5%, इंडिया का कितना है, इंडिया का भी लिख लेना यहाँ पे 7.6%। इंडिया के पास कितना वोटिंग राइट है तो वो है 7.6%, क्योंकि इंडिया का यहाँ पे कितना डोनेशन है तो 8.6 डोनेशन है, 8.6%, 8 बिलियन डॉलर आप ध्यान रख सकते हैं लगभग में 8 बिलियन डॉलर जो है वो इंडिया का कंट्रीब्यूशन है, 7.6% इंडिया का वोटिंग राइट है यहाँ पे। और मत अधिकार कैसे मिलता है? जो member country है उनकी इकोनॉमिक साइज के अकॉर्डिंग। अब हम देखते हैं कि AIIB की उपलब्धियां क्या हैं। तो AIIB को वर्ष 2018 में संयुक्त राष्ट्र के स्थायी पर्यवेक्षक का दर्जा मिला है। AIIB का सर्वाधिक निवेश ऊर्जा क्षेत्र में है, लगभग 20%। यहाँ पे एक बात आप और लिख लेना कि AIIB का जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बीओडी जो है, इसमें इंडिया परमानेंट मेंबर है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। इसीलिए आपने कभी न्यूज़ ये पढ़ी होगी पास्ट में कि भारत के अंदर महाराष्ट्र में ये समिट रखी गई थी, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की एक मीटिंग रखी गई थी, हमारे फाइनेंस मिनिस्टर भी उसमें पहुंचे थे। तो उस समय आपको पता होना चाहिए कि आखिर भारत का कितना प्रभुत्व है या भारत क्या स्टैंड रखता है इस संस्था, इस ग्रुप, इस संगठन के अंतर्गत। तो ध्यान रखना है बिल्कुल AIIB में डेफिनेटली चाइना डोमिनेट करता है, चाइना कंट्रीब्यूशन में भी डोमिनेट कर रहा है, वोटिंग परसेंटेज में भी डोमिनेट कर रहा है, लेकिन भारत इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का परमानेंट मेंबर है। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। चाहें तो ऐड, ऐड कर भी लेना इस इंफॉर्मेशन को। AIIB की उपलब्धियां क्या हैं? तो इसे संयुक्त राष्ट्र यूनाइटेड नेशन में यहाँ पे परमानेंट ऑब्जर्वर का स्टेटस मिल गया है। AIIB अपना सर्वाधिक निवेश ऊर्जा क्षेत्र में कर रहा है, लगभग 20% के आसपास। AIIB के द्वारा जो योजनाएं हैं, जिनको परियोजनाएं, प्रोजेक्ट्स जिनको सफलतापूर्वक एग्जीक्यूट निष्पादित किया गया है, वो कौन-कौन सी हैं? तो आंध्र प्रदेश ग्रामीण सड़क परियोजना जो है, इसको बहुत सफलतापूर्वक एग्जीक्यूट किया गया है। इजिप्ट के अंदर मिस्र में जो सतत ग्रामीण स्वच्छता सेवा कार्यक्रम है, इसको बहुत बेहतर तरीके से एग्जीक्यूट किया गया है। इंडोनेशिया में सामरिक सिंचाई का आधुनिकीकरण और त्वरित पुनर्वास जो है, तो ये वो प्रोजेक्ट्स हैं जिनको AIIB ने बहुत प्रॉपर मैनर में हैंडल करते हुए बहुत बेहतर तरीके से एग्जीक्यूट किया है। भारत और AIIB, क्योंकि अब जब हम बात करते हैं कि आईएमएफ में, वर्ल्ड बैंक में यहाँ पे भारत की भूमिका क्या है और कितनी बढ़नी चाहिए, कितना स्कोप है, क्या रिफॉर्म होने चाहिए, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है आखिर इन ग्रुप्स, इन ऑर्गेनाइजेशंस के साथ भारत का कैसा रिलेशन है, भारत कहाँ स्टैंड करता है, एग्जिस्ट करता है इन ऑर्गेनाइजेशन में। तो देखिए AIIB में डेफिनेटली हम जानते हैं चाइना जो है वो डोमिनेट कर रहा है।
भारत और AIIB, क्योंकि जस्ट अभी जो रीजनिंग हमने देखी है कि चाइना का वोटिंग परसेंटेज, चाइना का कंट्रीब्यूशन, तो डेफिनेटली चाइना डोमिनेट कर रहा है, लेकिन उसके बाद स्थान किसका है? तो भारत का है। भारत AIIB में चीन के बाद दूसरा सबसे बड़ा हितधारक है। भारत AIIB का सबसे बड़ा ऋण धारक है। अब यहाँ पे लोन बोरोवर भारत सबसे बड़ा है, तो यहाँ पे आपके दिमाग में एक क्वेश्चन लग सकता है, एक प्रश्न आ सकता है, एक क्वेश्चन आ सकता है, वो क्या कि क्या भारत इनडायरेक्टली चाइना से ही लोन ले रहा है क्या? क्योंकि अभी हमने देखा कि भाई थर्टी बिलियन डॉलर के आसपास चाइना जो है वो इसके अंदर कंट्रीब्यूट कर रहा है, योगदान है चाइना का, इतनी पूंजी लगा रखी है। तो क्या ये पूंजी, अब भारत जब सबसे बड़ा ऋणी इसका बना हुआ है, लोन लेने वाला बना हुआ है, बोरोवर है, तो क्या इनडायरेक्टली चाइना की ही कैपिटल हमारे यहाँ पे देश में लगी हुई है क्या? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कारण क्या है इसके पीछे, ये समझिए। ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, ये एक संगठन है। इस संगठन में जो सदस्य देश हैं वो अपना अपना अंशदान कर रहे हैं, योगदान दे रहे हैं कैपिटल देने के अंदर। तो वित्त इनके पास कहाँ से आ रहा है? जो सदस्य देश हैं वही इनको वित्त दे रहे हैं। अब ये ऑर्गेनाइजेशन किसे आगे बोरो लोन देता है, कौन इसका बोरोवर बनता है, इस बात का ये मतलब बिल्कुल नहीं हो सकता कि इनडायरेक्टली भारत चाइना का ऋणी बन रहा है, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि हम तो इसके सदस्य देश हैं और सदस्य होने के नाते हम यहाँ से लोन ले रहे हैं। और क्योंकि अभी जब हम इसकी रेटिंग एजेंसी के थ्रू जो इसकी रेटिंग है वो ट्रिपल ए की दी गई है, इसका मतलब ये उन देशों को तो लोन नहीं दे रहा कि इसका लोन बैड लोन में कन्वर्ट हो जाए, तभी तो रेटिंग इतनी अच्छी मिली है। तो यहाँ पे भारत पे किसी तरह का कोई क्वेश्चन मार्क नहीं लगता है कि क्या भारत चाइना से इनडायरेक्टली AIIB के थ्रू लोन ले रहा है क्या, या चाइना की कैपिटल भारत में लगी है क्या, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, हो सकता है ये क्वेश्चन आपके दिमाग में आ जाए, क्योंकि अभी अभी हमने वोटिंग परसेंटेज की, कॉन्ट्रीब्यूशन की बात की, अब हम कह रहे हैं कि भारत इससे सबसे ज्यादा लोन ले रहा है और इसमें पैसा सबसे ज्यादा है AIIB के अंदर चाइना का, तो ये क्वेश्चन आ सकता है, स्वाभाविक है। देखिए कोविड नाइन्टीन अच्छी बात है, AIIB हमारे यहाँ पे प्रोजेक्ट्स को लोन दे रहा है, प्रोजेक्ट्स के लिए फाइनेंशियल मदद कर रहा है, तो इससे हमारे प्रोजेक्ट आसानी से हो पाएंगे और इसीलिए तो इन ऑर्गेनाइजेशन का भारत सदस्य है, ताकि योगदान भी ज़्यादा हो और प्लस में उधार जब चाहे तब लोन भी ले पाए भारत और हमारे प्रोजेक्ट्स पूरे हो पाए। तो इसीलिए तो यहाँ पे इन संस्थानों का, ग्रुप का, ऑर्गेनाइजेशन का संस्थापक सदस्य है भारत। देखिए कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने के लिए AIIB ने 2020 में भी भारत की फिर से मदद की है। AIIB बनाम ADB, तो सबसे बड़ा डिफरेंस तो दोनों में यही है। अभी हमने देखा कि ADB 1966 में बनी हुई संस्था है और ये 50 साल के बाद, क्योंकि 1966 और 2016 कितना डिफरेंस आ गया है भाई, 52 इयर्स आप कह सकते हैं क्या? 1966 से और 34 ये पूरा 50 साल का गैप है ना? पूरा 50 साल का गैप मेंटेन हो रहा है दोनों संस्थानों के अंदर। तो डेफिनेटली चेंजेस तो हैं दोनों की तुलना करके देखें तो। देखिए ADB पर हमने देखा जापान का, अमेरिका का प्रभुत्व ज़्यादा है, ये दोनों कंट्री डोमिनेट कर रहे हैं। हालाँकि फोर्थ नंबर पे ADB में भारत आ रहा है, लेकिन AIIB में भारत सेकंड नंबर पे आ रहा है। AIIB की बात करें तो चीन का प्रभुत्व ज़्यादा है। अब जल्द ही हम उन संस्थानों को पढ़ेंगे जिनमें भारत का प्रभुत्व ज़्यादा है, राइट। देखिए, अमेरिका और जापान AIIB के सदस्य नहीं हैं। हमने पहले भी स्टार लगाया था इस बात पे, इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो इसी तरह के कि ADB, अब आप समझ सकते हैं कि एशिया, अब जापान तो एशिया का कोई बैंक है, एशिया जहां पे नाम आ रहा है वहां जापान आ भी सकता है, तो आपको कंफ्यूजन हो सकता है कि ADB Asian Development Bank में जब जापान है तो एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक में जापान क्यों नहीं है, तो होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे नहीं है। ADB और AIIB दोनों को triple A rating, credit rating प्राप्त है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है इन ऑर्गेनाइजेशंस के लिए कि इनको रेटिंग इंटरनेशनल जो स्टैंडर्ड एंड पुअर्स, ये जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसियां हैं, इनके द्वारा जो रेटिंग दी गई है वो भी ट्रिपल ए की दी गई है। AIIB की अभिदत्त पूंजी की अगर हम बात करें तो डेफिनेटली ADB से तो कम होनी ही है, और जब पूंजी कैपिटल ही कम है, एसेट भी कम है, तो डेफिनेटली लोन भी ADB ज़्यादा देता है, AIIB कम दे पाता है क्योंकि उतनी पूंजी नहीं है। तो ये भी एक तुलना की जा सकती है। AIIB की अभिदत्त पूंजी यानी जो सब्सक्राइब्ड कैपिटल है और जो एसेट परिसंपत्ति है वो ADB की तुलना में कम है, और कम है इसीलिए ये ऋण भी कम दिए गए हैं AIIB के द्वारा। तो ये हमने तीन ऑर्गेनाइजेशंस को पढ़ा। एक हमने पढ़ा New Development Bank को, जो कि BRICS कंट्रीज के नाते इंपॉर्टेंट हो जाता है और इंडिया उसका संस्थापक सदस्य है, विचार देने वाला सदस्य भारत था, तो इसलिए और इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा क्योंकि हम आईएमएफ वर्ल्ड बैंक में कंटिन्यूअस रिफॉर्म्स की, उनको रिकंस्ट्रक्ट करने की ये डिमांड रखते हैं, तो डेफिनेटली ये ऑर्गेनाइजेशन अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। फिर ADB भी इंपॉर्टेंट हो जाता है और AIIB भी, क्योंकि इसमें तो Bharat second largest second stake holder है, तो इसलिए भी इंपॉर्टेंट है। तो तीन ऑर्गेनाइजेशंस को हमने डिस्कस किया, जो कि जो एमर्जिंग इकोनॉमिक कंट्री हैं उनके लिए वर्क करना, इनका focus area क्या है, किसके लिए काम करते हैं, ये सभी बातें हमने डिस्कस की, इंपॉर्टेंट हैं ये, और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बिल्कुल पूछा जा सकता है। नए जुड़े जो देश हैं वहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इनके focus area से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो इंपॉर्टेंट है अपने आप में। आई होप आपने क्लास को ठीक एंजॉय किया है, आपको क्लास अच्छी लगी। जो भी टॉपिक आपको पढ़ना होता है आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिख दिया करें ताकि उनको ध्यान में रखा जाए और उसी तरह से हमारी क्लासेस आगे बढ़ें। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट टॉपिक में। जय हिंद, जय भारत।